gujrat में लो वोटिंग और कांग्रेस के एक दांव ने सबकी खटिया खड़ी कर दी है। आज आप जानते हैं कि मध्य gujrat और उत्तर gujrat में वोटिंग चल रही है, बस कुछ घंटों में ख़त्म भी हो जाएगी। लेकिन यहाँ बड़ा एक इंटरेस्टिंग खेल हुआ है 4 दिसंबर ऑनवर्ड्स। देखिए, पहले चरण के मतदान में बहुत से लोगों ने ये अटकल लगाई थी कि लो वोटिंग जो हुई है तो उसकी वजह से क्या होगा, इसके बारे में कहना मुश्किल है। अमूमन लो वोटिंग के दो ही मतलब निकलते हैं। एक, एंटी इनकम्बेंसी, कि जो पार्टी सरकार में है उसके खिलाफ वोट जा रहा है, उसी के लोग घर बैठ रहे हैं। और दूसरा ये होता है कि ऑपोजिशन घर बैठ गया है क्योंकि उन्हें लगता है कि रूलिंग पार्टी ही दोबारा जीतेगी। लेकिन इस बार जब पहले चरण के मतदान में बूथ लेवल पे जाकर के देखा गया तो कांग्रेस का वोटर बहुत आया लाइन में, बहुत आया लाइन में, और भाजपा का भी आया। इसीलिए अमूमन हर कोई यही कह रहा है और मैं भी यही मानता हूं कि 50-50 यानी नेक टू नेक का खेल है पहले चरण का। लेकिन दूसरे चरण का मतदान जो आज 5 दिसंबर को हो रहा है, उसमें पहली बात तो सीटें भी ज़्यादा हैं। पिछली बार 89 सीट्स पे था, आज 93 सीट्स पे है। दूसरा फैक्टर ये है कि उत्तर gujrat जो है उसमें ओबीसी फैक्टर बहुत काम का, बहुत काम आता है। मध्य gujrat में भी काफ़ी हद तक ओबीसी फैक्टर काम आता है। लेकिन हम ये ना भूलें कि उत्तर gujrat और मध्य gujrat में एक फैक्टर और भी है और वो है मुस्लिम फैक्टर। कांग्रेस ने दूसरे चरण के इस मतदान से एक दिन पहले बहुत बड़ा दाव खेला, जिसकी वजह से भाजपा, आम आदमी पार्टी और एमआईएम के तोते उड़ गए। कुछ एक आध सीट छोड़ करके 90 सीटों पे कम से कम ये जो कांग्रेस का दाव है ये काम आ रहा है। ये मान के चलिए कि उनका जो प्रदेश अध्यक्ष ओबीसी है वो एक बहुत बड़ा फैक्टर आज के दिन में आ रहा है। और दूसरा, खड़गे साहब ने जो अनाउंसमेंट्स की हैं, जो कहा है कि यदि कांग्रेस पावर में आती है, यानी कि gujrat के अंदर अगर 2022 में कांग्रेस की सरकार आती है तो मुसलमान डिप्टी सीएम हो सकता है। अब ये फैक्टर की वजह से आज उत्तर gujrat और मध्य gujrat की जो वोटिंग है, कोई कुछ भी कहे, वो काफ़ी हद तक भाजपा को निराशाजनक परिणाम देने के लिए काफ़ी है। ऐसा इसलिए मानना भी हो रहा है क्योंकि फिर से लो वोटिंग हो रही है। पहले चरण की तरह ही लगभग जा रहा है मामला, 2-3 परसेंट आग, एक आध परसेंट ऊपर नीचे के सिवाय। लेकिन इसमें भाजपा की कतारें भी हैं, कांग्रेस की कतारें भी हैं, लेकिन जो वोट काटने का सिलसिला, कोशिश और मेहनत आम आदमी पार्टी और एआईएमआईएम कर रहे थे, खास करके मुस्लिम वोट को, वहाँ उल्टा हो रहा है। कुछ 2-3 सीटें छोड़ करके दो तीन सीटें छोड़ करके बाकी हर सीट में मुसलमान कांग्रेस को वोट कर रहा है। ओबीसी बहुत बड़ी तादाद में कांग्रेस को वोट कर रहा है। देखिए, गुजरात का ये फैक्टर तो बना रहेगा कि ये हिंदुत्व की एक कार्यशाला है, तो यहाँ पे भाजपा का एक तबका बहुत बड़ा तो आपको हर सीट पे मिलेगा, लेकिन जो बचा हुआ बहुत बड़ा तबका होता है वो कांग्रेस की तरफ जाता दिख रहा है। अब इसके बाद गिनती वाले दिन, रिजल्ट वाले दिन अगर चुनाव आयोग साफ सुथरा अपना काम करता है, कहने का मतलब चुनाव आयोग के सीनियर मोस्ट ऑफिसर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जिला अधिकारी जो होते हैं और उनके नीचे के जो कर्मचारी इस समय पोलिंग भी करा रहे हैं, उन्हीं में लोग वोटिंग भी कराते हैं, वो सब तो राज्य सरकार की नौकरी पे ही अधिकांश होते हैं। अगर वो ना बिके तो मान के चलिए 2022 में बदलाव आ गया है। लेकिन अगर वो बिक गए किन्हीं भी कारणों से, तो ये होके रहेगा कि भाजपा को ये लोग जिता देंगे, भले ही कम मार्जिन से। ना भूलें, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, हम सब ने देखा था किस तरीके से जीत तो कांग्रेस को ही मिली थी, लेकिन इस समय भारतीय जनता पार्टी की बहुत पतली हालत है गुजरात में। ये ध्यान में रखते हुए कि मोदी और शाह नहीं चाहेंगे कि उनके केंद्र में बने रहते समय या उनके जीते जी गुजरात का सचिवालय कांग्रेस के हाथ में जाए, वरना बहुत बुरे हाल हो सकते हैं। इसलिए वो हर कोशिश इन छोटे बड़े अधिकारियों को खरीदने में रखेंगे, कोशिश भी करेंगे, शायद सफल भी हो जाएं। लेकिन ग्राउंड लेवल पे ओबीसी समाज, यहाँ तक कि बहुत बड़े तबके का इस बार पाटीदार समाज यानी पटेल, और डेफिनेटली मुसलमान, जैसा मैंने कहा एक आध सीट छोड़ करके बाकी सब में वो कांग्रेस को वोट दे रहा है। अब इसके बाद नतीजा क्या आएगा, इंशाअल्लाह अगर साफ सुथरा ही रिजल्ट आया तो भाजपा गई, ये मेरा मानना है। एनीवेज, साइनिंग ऑफ, फिर मिलेंगे।